नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। हिंदू पंचांग के हिसाब से हर महीने 30 दिन को चंद्र कलाओं के आधार पर 15-15 दिनों के दो पक्षों में बांटा जाता है, एक कृष्ण पक्ष और दूसरा शुक्ल पक्ष। कृष्ण पक्ष के पंद्रहवें दिन अमावस्या होती है, जबकि शुक्ल पक्ष के पंद्रहवें दिन पूर्णिमा। हर महीने की जो अमावस्या तिथि होती है वो पूर्वजों को समर्पित होती है। इस दिन इस दिन आप जो भी दान पुण्य करते हैं और अगर आप मंदिर में जाकर भी कुछ दान पुण्य करते हैं संकल्प करा के, तो ऐसा माना जाता है कि वो पितरों को मिलता है। इन दिनों पौष का महीना चल रहा है। पौष का पूरा महीना ही पूर्वजों को समर्पित माना जाता है और यही कारण है कि इसे छोटा पितृ पितृपक्ष भी कहते हैं। ऐसे में पौष के महीने में पड़ने वाली अमावस्या तिथि का महत्व अन्य अमावस्या तिथियों से कहीं ज़्यादा बढ़ जाता है। पौष के महीने की अमावस्या तिथि 2 जनवरी 2022 दिन रविवार को है। इस बार की अमावस्या सुबह सात बजकर चौदह मिनट से शाम चार चार बजकर तेईस मिनट तक सर्वार्थसिद्धि योग में है। मतलब कि इस दिन अमावस्या तिथि में सर्वार्थसिद्धि योग भी लगा हुआ है। अगर ऐसे में आप श्रद्धापूर्वक कोई भी कार्य करते हैं तो वो पूरी तरह से सफल होगा। यहाँ आप जानिए अमावस्या के दिन किया वाने किए जाने वाले खास उपायों के बारे में। शास्त्रों में कहा गया है कि अमावस्या के दिन पितरों का तर्पण करने और उनके निमित्त श्राद्ध कर्म करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। पितरों का तर्पण करने से वे प्रसन्न होते हैं और अपने वंशजों को आशीर्वाद देते हैं। पौष अमावस्या के दिन बड़ी संख्या में श्रद्धालुजन पवित्र नदी में स्नान कर भगवान श्री हरि की पूजा करते हैं। अगर आप गंगा में जाके स्नान कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप गंगा जल अगर आपके घर में रखा हुआ है तो उसको भी पानी में डाल के आप इस दिन इससे नहा सकते हैं। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अमावस्या के दिन कई उपाय किए जाते हैं। इन उपायों को करने से जीवन में सुख समृद्धि आती है। पौष अमावस्या के उपाय के बारे में आप जान लेते हैं। मान्यता है कि अमावस्या के दिन गरीबों और ज़रूरतमंदों के सहायता करनी चाहिए। अमावस्या के दिन भोजन करना, भोजन कराना पुण्य का काम माना जाता है। आप भी पौष अमावस्या के दिन गरीबों और ज़रूरतमंदों को भोजन अवश्य कराएं। ऐसा करने से पितर प्रसन्न होते हैं। शास्त्रों के अनुसार अमावस्या के दिन ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए। पौष अमावस्या के दिन पूजा पाठ करने के बाद सामर्थ्य अनुसार ब्राह्मणों को भोजन जरूर करवाएं। इसके बाद उन्हें दान दक्षिणा भी दें। इस दिन प्रातःकाल पवित्र नदी या सरोवर में स्नान करने से जीवन में व्याप्त सभी परेशानियों का अंत होता है।
आप जैसा कि मैंने बताया कि पवित्र नदी में स्नान अगर संभव ना हो तो घर पर ही गंगा जल से स्नान कर सकते हैं। ऐसा करने के बाद आटे का चारा आप मछलियों को खिलाएं। अमावस्या के दिन काल सर्प दोष की पूजा और उपाय किए जाते हैं। कहते हैं कि पौष अमावस्या के दिन चांदी से निर्मित नाग नागिन की पूजा कर उन्हें नदी में प्रवाहित प्रवाहित कर देना चाहिए। अमावस्या के दिन एक लोटे में जल लें और इसमें लाल फूल और काले तिल डालें। इसके बाद अपने पितरों की शांति की प्रार्थना करते हुए सूर्य देव को जल अर्पित करें। इसके बाद पीपल को जल अर्पित करें। पीपल के पेड़ पर सफ़ेद रंग की मिठाई चढ़ाएं और 108 बार परिक्रमा करें। इसके अलावा किसी ज़रूरतमंद को तिल के लड्डू, तिल का तेल, आंवला, कंबल और वस्त्र आदि सामर्थ्य के अनुसार दान करें। पितरों की शांति के लिए गीता के सातवें अध्याय का पाठ करें। ये गीता के सातवें अध्याय का जो पाठ है वो अगर आप कर सकते हैं तो हर अमावस्या पे आपको ज़रूर करना चाहिए। पितरों के निमित्त ये सभी काम सुबह साढ़े ग्यारह बजे से दोपहर ढाई बजे तक हर हाल में कर लेने चाहिए। इससे आपके पितर तृप्त होंगे और उनकी नाराज़गी समाप्त हो जाएगी। ये दोपहर का जो समय होता है इसे कुतुब मुहूर्त बोला जाता है। कुतुब वेला में अगर आप ये पितरों का काम करते हैं तो इससे आपको काफ़ी लाभ होगा। उनकी मुक्ति से आपके परिवार में पितृदोष का प्रभाव भी समाप्त हो जाएगा। अगर आपके परिवार में किसी कारण से आपसी प्रेम की कमी होने लगी है तो अमावस्या के दिन पीपल के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं और परिवार की सुख समृद्धि के लिए कामना करें। संभव हो तो हर अमावस्या के दिन ऐसा ज़रूर करना चाहिए। ऐसा करने से आपके परिवार में आपसी प्रेम बना रहेगा। अगर कोई करियर की बाधा है तो मेहनत के बावजूद भी अगर आप तरक्की नहीं कर पा रहे हैं तो अमावस्या की रात को पांच लाल फूल और पांच दिए जलाकर अपनी कामना बोलते हुए बहती नदी में प्रवाहित कर दें। ध्यान रखें कि इस उपाय को करते समय कोई आपको देखे नहीं। इसके अलावा आप काले कुत्ते को सरसों का तेल लगाकर रात के समय रोटी खिलाएं। इससे आपकी समस्याएं कुछ ही समय में दूर होने लगेंगी और धन लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। अगर आपको काफ़ी मेहनत के बावजूद नौकरी नहीं मिल पा रही है तो अमावस्या के दिन एक नींबू लेकर घर के मंदिर में रखें। रात के समय नींबू को सात बार बेरोजगार व्यक्ति के ऊपर से वारें और इसके चार टुकड़े करें। चौराहे पर जाकर इन टुकड़ों को चारों दिशाओं में फेंक दें। इससे तमाम बाधाएं दूर होंगी और रोजगार मिलने की संभावनाएं काफ़ी प्रबल हो जाएंगी।
तो दोस्तों, ये मैंने आपको बताया पौष अमावस्या के बारे में और उनके उपाय। आप इस दिन गंगा जल से स्नान ज़रूर करें और हर अमावस्या के दिन अगर हो सके तो आपको मंदिर में जाके कुछ अपने पितरों के निमित्त दान करना चाहिए। संकल्प करा के ज़रूर करें। ऐसे ही पंडित जी को जाके ना दें, संकल्प करा के दें। संकल्प कराने से वो पितरों को ही मिलता है, आपके जो पितर होते हैं, क्योंकि उसमें पूरा संकल्प कराया जाता है। तो संकल्प कराने में दो मिनट लगते हैं, एक मिनट लगता है पंडित जी को। वो आप इस तरह ज़रूर करें और पीपल के पेड़ में जल चढ़ा सकते हैं, साथ ही सूर्य देवता को भी जल चढ़ाएं। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो कृपया इसे लाइक व शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही में अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं ताकि जो भी नई नोटिफिकेशंस हो वो तुरंत आप तक पहुंचती रहें।